बच्चों, आज की बहुत ही इंटरेस्टिंग रिएक्शन जो Haloalkanes का बहुत बढ़िया पार्ट है वो है Finkelstein reaction. Finkelstein reaction के अंदर क्या होता है, हमारे पास ऑलरेडी एक हेलाइड होता है, एल्काइल हेलाइड होता है, जिसमें एल्काइल क्लोराइड या ब्रोमाइड हो सकता है। अब यहाँ पे अगर हम NaI acetone लेते हैं बच्चों, तो SN2 mechanism होता है, यानी वन स्टेप रिएक्शन होती है जिसमें इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल होता है और बच्चों Cl या Br हटके उसकी जगह पे I आ जाता है। इस रिएक्शन की खास बात यह है कि एक वीक जो बैड लिविंग ग्रुप है वो यहाँ पे उल्टा क्या हो रहा है, निकल रहा है, और जो अच्छा लिविंग ग्रुप है वो आ रहा है। तो यहाँ पर रिएक्शन फॉरवर्ड में इसीलिए जाती है क्योंकि जो हेलाइड यहाँ फाइनली निकलता है उसकी सॉल्युबिलिटी कम होती है, पीपीटी बनता है और इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड में शिफ्ट होता है according to Le Chatelier principle. तो इस रिएक्शन को आप जरूर याद रखें। All the best.